आपका स्वागत है अनुराग अगनी होतरी के साथ आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स हेडलाइन आईए नज़र डालते हैं सबसे पहले बड़ी सुर्ख्यों पर बाउंसर गेंदो पर जस्टीन लेंगर का वयान कहा अगर जरूरत परी तो ही हम बाउंसर का इस्तिमाल करेंगे आज से भारतिया टीम शुरू करने जा रही है विश्वर टेस्ट चैंपियनशिप का अगाज 14 जून को लॉड्स में खेला जाएगा फाइनल मुकाबला बिसीसी आई ने ताजा वीडियो किया जारी विराट कोहली ने विवियन रिचर्ड से पूछे सवाल हाई वोल्टेज मैच में पिंक पैंथर्स तमिल थलाइवाज पर परिभारी टीम के स्टार खिलारी रहे फ्लॉप पीवी सिंदु का देखने को मिला रैकेट करंट चेनी खिलाडी को 21-21-21 से हराया सबसे पहले ख़बरों के शुरुआत करेंगे एशिद से तो बाउंसर के वार पर अब आश्रिया के कोच जस्टिन लैंगर सामने आए हैं उन्होंने कहा है कि हम बाउंसर का जवाब बाउंसर से नहीं बलकि टेस्ट मैच जितने पर अपना पूरा धियान देंगे स्मित को बाउंसर से चोटिर होने के बाद यह ख़बर मीडिया में बहुत तेज हो गई है कि अब आश्रिया ही तेज गेंदबाज एट का जवाब पत्थर से देगी लेकिन कंगालू टीम के कोच ने साफ साफ कह दिया है कि अगर हमें टेस्ट मैच जितने में बाउंसर मददगार होगी तो ही हम उस तरह की गेंदबाजी करेंगे वरना नहीं एक किशारों में उन्होंने इगलैंड को भी सचेस्ट कर दिया है कि हर टीम के पास तेज और बाउंसर फेकने वाले गेंदबाज होते हैं गौरतला बै कि अउस्ट्रेलिया एशेज में पैट कमिंस, हैजल वूड और मिचल स्टार्क के साथ खेल रही है तो देखना दिल्चस्प होगा कि लेट स्टेस्ट में आस्ट्रेलिया के गेंदबाज किस तरह का रवईया अपनाते हैं नए जोश और जुनूर के साथ आज भारतिया टीम ने विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का कर दिया है आगाज इस चैंपियनशिप को लेकर भारतिया टीम में यदि कोई सबसे ज्यादा उत्साहित है तो वो है भारतिये कप्तान विराट कोली कोली ने काफी समय बताया है कि वश्व टेस्ट चैंपियनशिप को लेकर काफी ज्यादा उत्साहित है आपको बता दें किस चैंपियंशिप की सुरवारत अगस्त से हो चुकी है जो 14 जून 2021 तक चलेगी नौट टीम में इस पर्दोगिदा का हिस्सा रहेगी जिसे कुल मिलाकर भारतर टेस्ट मैच खेलने होंगे भारतिय टीम टेस्ट चैंपियंशिप समाथ होने से पहले तक 18 मैच खेलेगी जिसमें सबसे ज्यादा 5 टेस्ट मैच उन्हें इंगलेन के खेलने हैं तो देखना यह काफे दिल्चस्त होगा कि क्या भारतिय टीम लीग मैच क्वालिफाई करके जून 2021 में फाइनल खेलने लॉट्स पहुंचती है PCCI TV ने ताज़ा वीडियो जारी किया है जिसमें किंग कोहली विवियन रिचर्ड्स के इंटर्व्यू लेते नजर आ रहे हैं कोहली ने शो के सुरुवात में ही कहा कि आज मैं कुछ ऐसा करने जा रहा हूँ जो आपने मुझे ज्यादा करते नहीं देखा है और मुझे करना पर रहा है क्योंकि मेरे पास ऐसे खास अप्यारेंस है विराट कोहली ने विवियन रिचर्ड्स से काफी अच्छे सवाल पूछे हैं कोहली ने यह भी पूछा कि आपके दोर में जब हेलमेट क्रिकेट में आज चुका था फिर भी आप बिना हेलमेट के बैटिंग करना पसंद करते थे क्यों तो इसके जवाब में विवियन रिचर्ड्स ने कहा कि मुझे हेलमेट पहनना अच्छा नहीं लगता था लेकिन मैरों करण के टोप भी पहन कर बल्लेबाजी करना मेरे लिए गर्व के बाद थी उन्होंने यह भी कहा कि वो उस तरह के माइनसेट के इंसान है जो समझते हैं कि यदि उन्हें चोट लगती है तो भगवान की मरजी है कबरे कबड़ी की मैदान से तो 52 मुकाबले में जैपूर पिंक पैंथर्स ने तमिल थलाइवाज को हाई वोल्टेज मैच में 28-26 से राउन दिया है और इसी जित के साथ 36 संकों के साथ जैपूर की टीम पहुँच गई है इंक तलिका में पहले पायदान पर मैच में कई समय ऐसे आये जब दोनों टीम के स्कोर बराबरी पर था लेकिन अंत में बोनस पॉइंट के जरिये जैपूर ने मैच अपने नाम किया वहीं दूसरी तरफ पुनेरी पल्टन ने पिछली विजेता बैंगलोरो बुल्स को 31-21 से धाराशाई कर दिया है पुनेरी पल्टन की टीम से रेडिंग में मनजीत ने शांधा परफॉर्मेंस से सबका दिल जीत लिया तो वहीं दूसरी तरफ बैंगलोरी के रोहित और पवन का फ्लॉप शो देखने को मिला बैडमिंटन कोट के स्टार भारतिय शटलर पेवी संदू WDF वर्ल्ट चेंपियनशिप के तीसरे दौर में पहुँच गई है 43 मिनट तक चले मुकाबले में सिंदू ने चीन की खिलारी को 21-14-21-14 के बरे अंतराल से दाराशाई कर दिया है अलाकि पहले सेट में 5 पॉइंट तक दोनों खिलारी बराबरी पर थी लेकिन उसके बाद सिंदू ने लगातार बहत बनाना जारी रखा तो दिश्व और दुन्या की तमाम खबरों से बने रहने के लिए न्यूश फर भारत को सब्सक्राइब करें